Hello everyone, you most welcome at ExamVat. Guys, आज की वीडियो हम चर्चा करेंगे South Korea के बारे में। South Korea का जो जनरल नॉलेज का पार्ट है वो कहीं ना कहीं एग्जाम के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो आज हम बात करेंगे कि South Korea से रिलेटेड क्या क्या पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको अन्य Updates मिलते रहें। तो सबसे पहले मैं South Korea की अगर बात करूँ तो South Korea और नॉर्थ कोरिया दो ऐसे देश हैं जो एक पेनिनसुला में है। जो साउथर्न पार्ट में है कोरियन पेनिनसुला के वो South Korea कहलाता है और जो नॉर्दर्न पार्ट में है वो नॉर्थ कोरिया कहलाता है। तो जब भी आप कोरिया पढ़ने बैठे तो ये चीज़ पहले क्लियर कर लेंगे आखिर नॉर्थ कोरिया और South Korea के नाम क्यों हैं। उसके बाद बात करूँ अगर मैं, आप देखें South Korea, South Korea का जो ऑफिशियल नेम है वो शॉर्ट में मैंने यहाँ पे आर ओ के लिखा है। इसका फुल फॉर्म होता है Republic of Korea. Republic of Korea related question आपने देखे हैं, जामिया के कोरियन के जो पेपर था बीए के लिए उसमें भी पूछा जाता है। JNU भी इस क्वेश्चन को बहुत बार पूछता है। आर ओ के और डी पी आर के में आपसे देखा होगा, कंफ्यूज रहे होंगे। डी पी आर के जो डेमोक्रेटिक पीपल्स रिपब्लिक वो कोरिया अर्थात नॉर्थ कोरिया कहलाता है, वहाँ आप कंफ्यूज मत होइएगा। South Korea का जो नाम है वो क्या है, आर ओ के अर्थात रिपब्लिक ऑफ कोरिया, और नॉर्थ कोरिया का है वो क्या है, डी पी आर के अर्थात Democratic People's Republic of Korea. इसी तरह यहाँ पे आपने देखा कि ये जो एक्चुअली कंट्री है इसको लैंड ऑफ मॉर्निंग काम कहा जाता है। जैसे आपने जापान को अगर जब पढ़ा होगा तो जापान में आया तो लैंड ऑफ राइजिंग सन, उसी तरह South Korea को the land of morning calm के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे एक बुलगुक्सा आपको देखने को मतलब बुलगुक्सा क्या होता है एक्चुअली मैं बता देता हूँ आपको। बुलगुक्सा जो है वो यहाँ पे टेम्पल लैंड होता है बुद्धा का, तो बुद्ध से रिलेटेड जो होता है उसे बुलगुक्सा कहा जाता है। उसके अलावा और जो पॉइंट्स आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका आता है नेशनल फ्लावर। नेशनल फ्लावर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का जो नेशनल फ्लावर है वो रोज ऑफ सैरॉन है। तो ये पॉइंट्स हैं। साथ ही साथ यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपका आता है वो ऑफिशियल लैंग्वेज से आता है। ऑफिशियल लैंग्वेज की अगर मैं बात करूँ तो ऑफिशियल लैंग्वेज South Korea की हो या नॉर्थ कोरिया की, दोनों की एक ही, क्योंकि 1945 के बाद ये अलग हुए हैं, उससे पहले पूरा हिस्ट्री भी एक था, सब इनका कल्चर भी एक था। तो इसका जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो कोरियन है, और कोरियन जो ऑफिशियल लैंग्वेज का स्क्रिप्ट जो है वो हंगुल है। और हंगुल जो है ये स्क्रिप्ट इन्वेंटेड किया गया था, एक राजा हुआ था जोशियन डायनेस्टी का जिसका नाम था किंग सेजोंग। इन्होंने 1443 में जो आ, आ, हंगुल स्क्रिप्ट है उसको इनोवेट किया था, ये लेके आए थे दुनिया के सामने। तो ये आपको बहुत ध्यान रखना है कि हंगुल किसने इन्वेंट की थी। उसके अलावा आपका आता है हाईएस्ट माउंटेन पीक आता है। हाईएस्ट माउंटेन की बात करें अगर हम South Korea में, तो South Korea में जो हाईएस्ट माउंटेन पीक है वो माउंट हालासन है। लेकिन क्वेश्चन आप देखेंगे अगर माउंटेन पीक से जुड़ा हुआ तो ये आता है कि कोरिया का हाईएस्ट माउंटेन पीक क्या है। तो पूरे कोरिया के अगर हाईएस्ट माउंटेन पीक की बात करें हम तो ये माउंट पेकदू या माउंट बेकदू है, दोनों नामों से जानते हैं इसे। माउंट पेकदू या माउंट बेकदू जो है ये नॉर्थ कोरिया में लोकेटेड है। नॉर्थ कोरिया और चाइना के बॉर्डर पे जहाँ पे यालू रिवर है वहीं पे ये माउंट पेकदू है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि पूरे कोरिया, अगर क्वेश्चन ही आ जाए कि कोरियन कोरिया का हाईएस्ट जो माउंटेन पीक है, माउंट पॉइंट है जो, वो क्या है, तो माउंट पेकदू है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेजर सिटीज़ की चर्चा करूँ आपसे। मेजर सिटीज़ में जो सियोल है, बुसान है, इंचियोन है, उसके अलावा आप देखें यहाँ पे तो अल्सन है, ये सब क्या है यहाँ के क्या है Main cities हैं South Korea की। South Korea नॉर्थ कोरिया दोनों ने यूएन ज्वाइन किया था 1991 में। इसके अलावा एक जो नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ये है किम दायजंग। किम दायजंग जो थे आपको पता होगा कि 1945 के बाद आ, सबसे बड़े दुश्मन कहीं ना कहीं नॉर्थ कोरिया और South Korea आपस में रहे। तो किम दायजंग जो थे 2000 में पहले ऐसे राष्ट्रपति बने South Korea के जो नॉर्थ कोरिया गए, जिन्होंने थर्टी ईयर्स पहले पार किया। तो ये पहले ऐसे राष्ट्रपति बने और इसीलिए इनको 2000 का जो नोबल फॉर पीस था, ठीक है, नोबल फॉर पीस, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। तो इन्हें 2000 का नोबल फॉर पीस अवार्ड भी दिया गया शांति स्थापित करने के लिए। इसके अलावा South Korea और नॉर्थ कोरिया का जो बॉर्डर नेम है वो थर्टी एट्थ पैरेलल है, ठीक है। यहीं पे एक आप पढ़ेंगे जब तो आपको पढ़ने को मिलेगा D M Z. D M Z का फुल फॉर्म होता है डीमिलिटराइज जोन। इसे थोड़ा देख लीजिएगा, डीमिलिटराइज जोन जो है ये यहीं पे पहले कैदियों को आ, कैद करने के, खासकर जब 1950 से 1953 के बीच में जो वॉर हुआ था उसके दौरान उनको वहाँ रखने के लिए बनाया गया था। इसके अलावा ये जो डी एम जेड मैं जैसा अभी आपको बताया 1950 में, अब यहाँ से क्वेश्चन राइज होता है कि 1950 में पहले अटैक किसने किया था, तो ध्यान रखिए कि पहला अटैक जो किया गया था वो नॉर्थ कोरिया की तरफ से South Korea पे किया गया था और उसके पीछे जो सपोर्ट था दो कंट्रीज का नॉर्थ कोरिया के पास वो चाइना का और यूएसएसआर का था। इसके अलावा बाद में जो South Korea उसे जो सपोर्ट मिला वो यूएस से मिला। ये भी पूछा जाता है कि आ, किस कंट्री का, किस कंट्री के पास किस कंट्री का सपोर्ट था, तो आपके दोनों पॉइंट शायद क्लियर हो गए होंगे कि South Korea को किसने सपोर्ट किया था बाद में और नॉर्थ कोरिया किसके सपोर्ट से अटैक किया था। इसके अलावा हेड ऑफ स्टेट जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कन्फ्यूजन भी क्रिएट करता है। Head of state and head of government यहाँ पे प्रेसिडेंट होता है। प्रेसिडेंट अभी यहाँ पे मून जे इन है। इसके अलावा अगर हम इनके रेजिडेंस की बात करें, रेजिडेंस आपको मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया कि आपको कंट्रीज़ के रेजिडेंस पता होने चाहिए। <clears throat> इसके अलावा रेजिडेंस जो है वो है च्योंग वादय। च्योंग वादय जो है उसको दूसरी भाषा में हम कहें जो जाना जाता है, जिस नाम से जाना जाता है वो ब्लू हाउस के नाम से जाना जाता है। आप अगर जापान का जो केंताई जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर का हाउस है उसको अगर पढ़ेंगे तो उसे भी रेड हाउस के नाम से जाना जाता है। तो इसी तरह जो South Korea है यहाँ के प्रेसिडेंट के घर को किस नाम से जानते हैं?
ब्लू हाउस के। इसके अलावा यहाँ पे देखें आप, क्योंकि South Korea एक बहुत डेवलप्ड कंट्री भी है, यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज भी हैं और कंपनीज ऐसी जो पूरे वर्ल्ड में अपना कारोबार फैलाए हुए हैं, जिनमें सबसे बड़ी कंपनी जो एम एन सीज़ में आती है वो यहाँ पे सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स है, ठीक है। सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के बाद दूसरी हम बात करें तो यहाँ पे एल जी इलेक्ट्रॉनिक्स है, लाइफ एंड गुड, ठीक है, फुल फॉर्म भी पूछी जाती है कई बार। किया मोटर्स है, किया मोटर South Korea की सबसे पुरानी ऑटोमोबाइल कंपनी है, ठीक है। ऐसे बाद में हुंडई ने क्या किया था, ऑक्यूपाई कर लिया था, ठीक है। पूछा गया था जामिया में पिछले साल क्वेश्चन कि South Korea की सबसे पुरानी मोटर ऑटोमोबाइल कंपनी कौन सी है, तो वो है किया मोटर्स, ठीक है। इसके अलावा आपका एक जो होनवा कॉरपोरेशन हो गया, सैमसंग लाइफ इंश्योरेंस हो गया, हुंडई हो गई, ये सब क्या है यहाँ की मेन मेन कंपनीज हैं। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ 1910 से लेकर 1935, 1910 से लेकर 1935 तक कोरिया के ऊपर जापान का कॉलोनियल रूल रहा था। ये जो जापान था इसने जो अपना कॉलोनियल रूल है ये ख़त्म किया 1945 में, जब जापान के ऊपर अटैक हुआ, एटॉमिक अटैक हुआ यूएस के द्वारा, तब जाके यहाँ पे जो कॉलोनियल रूल है वो ख़त्म हुआ। जापान ने जब सरेंडर कर दिया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। उसके अलावा किम दाइजंग को मैंने जैसे पहले बताया कि नोबेल प्राइज़ मिलता है 2000 का। साथ ही साथ यालू रिवर या एमनॉक रिवर या एमरॉक रिवर कहा जाता है जिस रिवर को, ये रिवर कहाँ पे है, यहाँ से क्वेश्चन आता है। ये नॉर्थ कोरिया और चाइना के बॉर्डर पे है, ध्यान रखना नॉर्थ कोरिया और चाइना के बॉर्डर पे एक तो एमनॉक या एमरॉक रिवर, उसके अलावा माउंट पेकदू, ये दोनों के दोनों कहाँ हैं, साउथ नॉर्थ कोरिया और जो चाइना है उसके बॉर्डर पे हैं। तो ये एक पार्ट था South Korea के एक कहीं ना कहीं ओवरव्यू का, उसके थोड़ा जियोग्राफी का। जैसा आपको सियोल से रिलेटेड एक दो पॉइंट और बता दें, सियोल के बिल्कुल बीच में से हान रिवर बहती है, तो ध्यान रखना हान रिवर वहाँ की फोर्थ लॉन्गेस्ट रिवर है कोरिया की, ठीक है। तो वो South Korea की जो कैपिटल है सियोल, उसके बीच में से बहती है। एक आपने शहर सुना होगा, सिस्टर सिटी की अगर बात करूँ, अगर कोरिया में आप सिस्टर सिटी देखें तो वो कौन है, सियोल का इंचियोन है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। बाकी अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम कोशिश करेंगे कि आपको वहाँ पर उसके रिप्लाईज दिए जा सकें। और किसी भी फ्री से वेबिनार्स वगैरह के लिए आप ज्वाइन करें ExamVat Official हमारा Telegram Channel, अभी Free webinars वगैरह चल रहे हैं। अगर आप Test Series वगैरह ज्वाइन करना चाहते हैं या आप स्टडी मटेरियल लेना चाहते हैं ExamVat पे, तो वो भी अवेलेबल है। आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं, तो उन पर आप कॉन्टैक्ट करके वो डिटेल्स और स्टडी मटेरियल या Test Series जो भी आपको चाहिए वो आप ले सकते हैं। Thanks for watching this video.